सात्यों नमस्कार मैं हूँ एडवोगेट सोग सोधरी सात्यों मैं आज कुछ पर्सनल बातें करूंगा आप लोगों के साथ में क्योंकि पर्सनल बातें करनी बहुत जरूरी होती है आप लोगों के साथ में कई बार क्या लोगों को गलत फेम हो जाती है और पता नहीं अब त तो जात तो उसमें साथ हुआ कुछ इसलिए नहीं आया क्योंकि वह वीडियो तो कुछ लोगों ने देखा जैसे 245 वह देख लिया वह तो उनको समझ में आगई तो उन्होंने कोल नहीं किये लिकिन वही बात है सब व वीडियो देखते वरना फिर वो call pay call system वही है 15 दिन में मैंने 11 100 रुपे मैंने ये बताया था कि अपन 11 100 रुपे फीश लेंगे इस से मैंने कितने पैसे अब तक लोगों ने कितने पैसे मुझे दिये कितनी लोगों की मैंने help की ठीक है इस से related मैं कुछ बाते शेयर करूँगा आप लोगों के साथ में साथियों मैं बता दूँ कम से कम मुझे अंदाज है मैंने अंदाज ही बता रहा हूँ मैं 700 लोगों को मैंने message कौन से किये जिनोंने मेरे से requirement थी उनकी कि मेरे को सर वीजा चेक करवाना है मेरे गोफर लेटर चेक करवाना है सर मेरा passport वहां फंसा पड़ा है सर मेरा जेंट वो पैसे लेके बाग गया सर कनेडा के नाम से मैंने इतने पैसे दे दिये ये medical हो गया वो हो गया immigration बगएरा बगएरा समस्य है ठीक है तो मैंने उनको पता है मैंने बोला था मैंने उनको message एक छोड़ दिया कि अगर आप कोई समझ से समाधान चाते है तो मेरी आप फीच दीजिए legal advice की और बाकिया मेरे से जो भी आपकी help होगी मैं आपकी कर दूँगा तो इसका साथी असर यह हुआ कि लगबग 700 लोग वो थे मैं बता दूँ जैसे आप माल लो 100% को लोगों के थे ठीक है उसमें से लगबग तो हाई हेलो सर जी मुझे विदेश जाना यह वो उनको तो message करने का कोई मतलब था जिनको 100% need है कि अगर मेरे से वो inquiry ले ले लेते हैं तो हो सकता कहीं न कहीं उनको फाइदा हो जाए चे वो पैसों में हो चे वो फंसने में हो चे उनका पासपोर्ट बगएर किसी भी तरीके से वो लोग 700 हैं जिनको जुरूरी थी उन्हीं को message किया बागी सब को नहीं कि ऐसे मैं call आये सब को message करते रहे ऐसा कुछ नहीं था 700 लोगों को मैंने message किया तो मैं खुश तो आलंकि इस बात से हूँ कोई नहीं पैसा मत दो कोई दिक्कत नहीं है जिनको जुरूरत हो कि वो देगा खुश मैं इसलिए हूँ कि 700 लोगों में से मातर मुझे 3 लोगों ने फीस जमा करवाई ठीक है तीन लोगों ने पैसा दिया इसका मतलब आपके इसाब से क्या होना चीए यानि 97% phone fake यानि इनको जुरूरत नहीं थी इसका मतलब यह हो गया कि फीस नहीं देना चाते यानि फरी फोकट में एडवाई लेना चाते है इनको जुरूरत नहीं थी कि कोई नहीं अगर एडवा का फोन मेसेज दुबारा नहीं आया अगर उसके वाट्सॉप स्टेटस में देखें तो कम से कम 20-30-50 मेसेज आये पड़े थे जैसे मैंने 1100 रुप्य का मेसेज उसको डाला उसके बाद उसका हाई एलो आना बंद हो गया तो सुकर अच्छी बात यह कि यह 700 लोग ब्लोग हो यह मुझे लाइब जब तक कॉल नहीं करेंगे जब तक वो मुझे फीस नहीं देते यानि उनको जो फरीगी एडवाईज लेनी थी वो नहीं मिल पाएगी तो यह मुझे कम से कम परेशान मैं तो नहीं होंगा ना इनके वाट्सॉप से इनको चेक करना यानि 15 तारिक से ले फोन नहीं आता तो कुछ हद तक इसमें रोग लेगी है अच्छी बात है और जिनको जुरत होगी वह फीस दे के जिनको अगर लगता है कि 1100 रुपे में अगर अपने लाग रुपे का फाइदा हो रहा है तो वो देगा ठीक है कुछ लोगों के नेगेटिव कमेंट सर आप आप विखारी हो अरे भाई विखारी डोक्टर को बोलके देखो ना एक बार विखारी हो कोट में जाते हो वकील को बोलके देखो ना कहीं पर जाके देखो आप से कोई भी चीज का पैसा लिया जाता है वहां बोलो ना कि आप विखारी हो समझ रहे हो बात को वह तो उनकी गलच सोच है उनके तो चलो उनकी जो बात शोड़ दो वही चरप साथी बता तूं 15 दिन का रिजल्ट है 700 लोगों को मेसेज किये उसमें से तीन लोगों ने मुझे पैसे दिये उसमें एक बंदे का मुझे कि उसका मेरे पास मेसेज आया बाकि दो लोगों के मेरे पास मेसेज नहीं है अलागिने इनको रुट से बातेंéqu बतानी जुरूरी थी ठीक है बसाति इस वीडियो में मेरा मैनमक्स दिये होता कहीं आप लोगों को यह लगेगा यार पता नहीं लोगों ने कितने पैसे दिये क्या यह वो तो भाईया कुछ भी नहीं है मज़े एक बात तो यह समझ में आ गई 100% और उसमें थोड़ा सा मुझे भी यह हुआ कि कोल उठाते से अगर रेगुलर बंदा आठ गंठे रियूज लेके 200 दिन सो कॉल अटेंड करता है तो उसके हालात क्या होते हैं यह रेडियेशन इतना बेंकर होता इसमें ब्लूटूट में मोबाइल में इतना हिस्सा है वो डेमेज हो गया यानि जो माइगरेंज इनको हुआ ना उनको यह ट्रीटमेंट है यूके अमेरिका से बनके आता है इंडिया में अवेलबेल है इनकी ओपीस से बगर है यह रोयल जेली है यह मैगरें के लिए इतना बेस्ट है कि पुछो मत ठीक है साथ 2300 रुपेग इसमें 60 टेबलेट आती एक मैंने चलता यह लेने के बाद तीन दिन लगा था अरली तब जाके मेरा माइगरें ठीक हुआ तो मैं तो यह चाहता हूं कि बहुत अच्छा है लोग जितना लोग कम करेंगे कॉल मुझे बहुत अच्छा लगेगा यार ताकि कम से कम जिनको जूरत है वो तो कॉल कर लें बागी मुझे नहीं लगता किसी को जूरत है 700 लोगों को मैंने वाट्सप किये इस हिसाब से तो यार बहुत पैसा हो जाता फिर लग बग इतने हो जाते आठ लाग साथ लाग के करीब हो जाता इतना पैसा तो वह मैं कहां रखूंगा तीन लोगों ने पैसे दिये मुझे यह इस्तिति है आप जो आप लोगोंने मु पासपोर्ड फंसा देते हैं नकली मेडिकल करवा लेते हैं जासे में फंस जाते हैं यहां 1100 रुपे देने का मतलब है यार यह तो चूतिया बना रहा है 1100 रुपे किस बात के ले रहे हो भाई किस बात के ले रहे हो आपको सोचना चीए ना आप कॉल कर रहे हो नहीं लोगे तो नहीं मिलेंगे, नहीं लगेंगे आपके पैसे, अजेंट से आप ठखवा लो, medical के नाम से, insurance के नाम से, ठीक है, immigration में जमा कराने के नाम से, नकली वीजा के नाम से, नकली टिगड के नाम से, विजिट बरी वीजा के, बहुत सारे option है ठखवाने के, लेकिन य फरी का भया, फोन कम से कम, रोज फरी का नहीं मिलता हो सकता है, थोड़े टाइम के लिए मिल जाए, लेकिन यह जब विजनस के तोर पे आदमी बना ले, जब 22 गंटे यूटूब पे दे देर, फरी का फरी का चीए, तो इसना संभाव नहीं है, तो कोई नहीं, आप लोगो लेकि क्योंकि जिन्दा रहना चाहता हूं, ठीक है, क्योंकि यह माइगरेन का जिस बंदे को वहा नो, उसको पता है, माइगरेन कितनी खतरनाक विमारी है, ठीक है साथियो, कोशिस और जल्दी करेंगे, जय हिन, बंदे,